वो साथ दिन उधार से शुरू हुई मिथुन के ठुकराने पर अनिल कपूर को मिली पहली फिल्म रातो रात बने स्टार अनिल कपूर के फिल्म कुछ ऐसी थी उन्हें भी बस एक मौका चाहिए था और उन्हें ये मौका मिला फिल्म वो साथ दिन से ये उनकी पहली ही फिल्म थी जिसमें पदमनी कोलापुरी उनके हिरोईन थी उनकी पहली ही फिल्म हिट होई और वो रातो रात स्टार बन गए कमाल की बात ये है कि फिल्म में उन्हें रातो रात स्टार तो बनाये ही फिल्म पहले से ही उनके नसीब में नहीं थी अनिल कपूर का इस फिल्म के साथ कोई नाम नहीं जुड़ा हुआ था मेडिया रिपोर्ट के अनुसार अनिल कपूर ने जिस करिदार को निभाया उसके लिए बोनी कपूर ने किसी अन्य स्टार को पसंद किया था लेकिन हालात ऐसे बन गए कि बोनी कपूर को एन मौगे पर अनिल कपूर को लेकर फिल्म बनाने पड़ी फिल्म में अनिल कपूर ने प्रेम परताब पटियाले वाले का क्रिदार ने भाया जो यादगार बन गया, उनकी पहली फिल्म मील का पत्थर साबित हुई बस भाया फिर क्या था, इस फिल्म के बाद अनिल कपूर ने कभी भी पीशे मुल कर नहीं देखा बोनी कपूर को साथ दिन में अनिल कपूर को नहीं, बलके मिथुन चकरवर्थी को कास करना चाहते थे उन्होंने मिथुन और पदमिनी की जोड़ी को लेकर फिल्म मनाने की पूरी तैयारी कर ली थी लेकिन उस समय तक मिथुन चकरवर्थी स्टार बन चुके थे और उनके पास कई फिल्मों के आफर पहले सी थे इसी व्यस्ता था के कारण उन्हें डेट्स की प्रॉब्लम आ रही थी और उन्होंने इस फिल्म को करने से इंकार कर दिया अनिल कपूर के पास ये मौका केवल मिथुन के हातों से फिसल करनी आया मिथुन के बाद इस फिल्म के लिए संजीव कुमार और रंधीर कपूर को लेने की बाद भी हुई लेकिन ऐसा नहीं हो सकता दूसरी तरफ एक मौके के इंतजार में बैठे अनिल कपूर के पास उन दिनों कोई काम नहीं था अनिल कपूर पहले से इस किरदार को निपाने के लिए मन बनाया हुए थे लेकिन वो हिम्मत नहीं जुटा अपा रहे थे कि वो अपने बड़े भाई से कैसे कहें कि मुझे आप हीरो बना दो लेकिन मिथों के आफ़र ढुकराने के बाद बोनी कपूर ने डारेक्टर बापू से बात की और फिल्म में अनिल कपूर को कास्ट कर लिया हाला कि इस किरदार के लिए अनिल की उमर और तज़ूरबा दो GT है लेकिन किस्मत के बाद थी कि इसी फिल्म में अनिल कपूर को ना केवल फिल्म का एहम हिस्सा बने बलकि इस फिल्म को हिट भी कर दिया इस फिल्म ने अनिल कपूर को रात और रात बहतरीन स्टार बना दिया फिल्म के राइट्स करिदने के लिए उन्होंने पैसे उधार लिये थे बता दें कि फिल्म वो साथ दिन साउथ के जाने माने डारेक्टर के भागयराज की बनाए हुई एक तमिल फिल्म की हिंदी रिमेक है के भागयराज खुद इस फिल्म के हीरो थे बोनी कपूर इस फिल्म का हिंदी रिमेक बनाना चाहते थे और इसके लिए फिल्म के राइट्स वो अपने छोटे भाई एनल कुपूर के साथ चिन्नाई गए पहली बार ये डिल नहीं हो सकी क्योंकि बोनी के पास फिल्म के राइट्स करदने के लिए परियाप्त राशी नहीं थी लेकिन किस्मत अच्छी थी उनी दुनों संजी कुमार अपनी एक फिल्म शूटिंग चिन्नाई में कर रहे थे बोनी कपूर ने तब राइट्स करदने के लिए संजी कुमार से पैसे उधार लिये इसके साथ उन्होंने शाबाना आजमी से भी कुछ पैसे उधार लिये थे ऐसे ही और रोचक फिल्मी कहानियों को सुनने के लिए हमारी जैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले